आपकी गाड़ी का क्लच कैसे काम करता है? और आप कहते हैं कि गाड़ी की clutch plate खराब हो गई, तो आपकी गाड़ी की clutch plate में कौन सी चीज़ ऐसी है जो खराब होती है और वो क्यों खराब होती है, उसके पीछे क्या कारण है, कौन सी ऐसी सावधानी है, अगर आप वो सावधानी लेके चलेंगे तो आपकी गाड़ी की clutch plate जल्दी से खराब नहीं होगी। तो गाड़ी की clutch plate के बारे में छोटी से लेके बड़ी तक आज मैं सारी बातें बिल्कुल सरल भाषा में आपको बताने वाला हूं। तो स्वागत है आपका मेरे channel में जिसका नाम है Engineer Khopdi. तो चलिए जल्दी से वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि आपका clutch plate आखिर काम कैसे करता है। तो मैं इस फैन और इस पंखड़ी की सहायता से आपको समझ, समझाने की कोशिश करूंगा। मोटर को आप समझ लीजिए इंजन जो कि हमेशा घूमता रहता है, और इस पंखड़ी को आप समझ लीजिए आपका gearbox कह लीजिए या आप टायर कह लीजिए, जिसमें कि फाइनली वो पावर जानी होती है। अगर मैं इस पंखड़ी को इस मोटर में ऐसे लगा दूं तो ये पंखड़ी इसके साथ ऐसा घूमना शुरू कर देगी। लेकिन अगर मैं इस पंखड़ी को इसकी शाफ्ट से बाहर कर दूं, भले ही मैं इतनी थोड़ा सा गैप मेंटेन करूं, तो ये पंखड़ी आपको घूमना बंद कर देती है। यही मैकेनिज्म होता है आपके क्लच का। जब आप क्लच का पेडल दबाते हैं तो ये ऐसे बाहर आता है, और जब आप क्लच का पेडल छोड़ देते हैं तो इधर spring लगा है, वो spring फिर इसको ऐसे दबा देता है। तो अगर मैं इस मैकेनिज्म के हिसाब से कहूँ तो आपका ये जो ये काम ये बोल्ट करता है, ये स्क्रू करता है, पैच करता है, वही काम करता है आपका क्लच। तो अब आते हैं सीधे क्लच पे। अब आप क्लच का फंडा समझ सकते, समझ चुके हैं कि क्लच आपका क्या काम करता है। क्लच बेसिकली आपका पावर को, इंजन की पावर को बार बार जब हमें जरूरत है तब आगे भेजता है, जब जरूरत नहीं है तो उस पावर को वहीं पे कट कर देता है, आगे नहीं भेजता, उसको आगे नहीं घुमाता। ये काम होता है क्लच का। इसमें तीन चीजें होती है, एक ये फिंगर कह लीजिए या pressure plate कह लीजिए, इधर ये वाली चीज जो है, ये जो डिस्क आपको दिख रही है, इस डिस्क को कहते हैं, ये डिस्क और ये आपस में जुड़ी हुई है। ये यहाँ से पत्ती से देखिए आप, ये जुड़ी है, ये अलग चीज है, ये अलग चीज है, ये दोनों इस पत्ती से जुड़ी हुई हैं। और तीसरी चीज जो है आपकी ये, अ, clutch plate होती है। तो ये तीन भाग में ये आपकी clutch plate होती है। पहला भाग क्लच, clutch plate, दूसरा भाग होता है आपका ये फ्रिक्शन प्लेट, और तीसरा भाग होता है आपका ये pressure plate कह लो या इसको फिंगर प्लेट कह लो। अब क्लच के बारे में थोड़ा देख लेते हैं कि क्लच में कौन-कौन सी चीज होती है। सबसे मेन जो क्लच में चीज होती है, जो पार्ट्स होता है क्लच का, ये है आपकी clutch plate. इसको कहते हैं हम clutch plate. इसको आप ध्यान से देखिए, इसमें ये दोनों तरफ, ये आप देख पा रहे हैं, ये बीच में लाइनिंग से जो है, ये दोनों तरफ दो ये फ्रिक्शन मटेरियल कह लीजिए, प्लेट कह लीजिए, लगी होती है, और ये रिविट से जुड़ी होती है। रिविट जिस तरह पुराने जमाने में गेट की बनाते थे रिविट लोहे की, वो रिविट से जुड़ी होती है। तो अगर आप इन रिविट को निकाल देंगे तो बीच में सिर्फ आपको एक प्लेट दिखेगी और ये दोनों साइड से ये चीज जो है वो अलग हो जाएगी। अब इनकी फिटिंग ऐसी होती है कि नीचे, सबसे नीचे रहती है आपकी ये pressure plate, उसके ऊपर ये फिक्स रहती है आपकी फ्रिक्शन प्लेट इन पत्ती के द्वारा, और इनके ऊपर ऐसे आती है ये आपकी clutch plate. अब ये पूरी की पूरी असेंबली जो है ऐसे एक साथ में clutch plate assembly हमारी बन गई इस तरह से आके, और कहाँ पे फिट होती है आपके flywheel के ऊपर। तो समझाने के लिए अगर मैं आपको बोलूं कि ये आपका flywheel है, ये हमारा चक्का है गाड़ी का, जैसे ये घूमता है ऐसे ही आपका flywheel घूमता है। तो मान के चलिए कि ये आपका flywheel है और flywheel के ऊपर ऐसे आपने ये वाली असेंबली ऐसे लगा रखी है और यहाँ पे ये नट बोल्ट की सहायता से इसके साथ में फिक्स हो जाती है। तो अब यहाँ से एक रोड गई है, शाफ्ट गई है, जो कि आपके बाहर निकलती है कहाँ पे, gearbox में। इधर ये जो आप चीज़ देख रहे हैं बीच में, ये यहाँ पे एक शाफ्ट डाल दी जाती है जो आपके gearbox को घुमाती है। तो इधर आपका पहिया घूम रहा है, जो आपका flywheel है वो घूम रहा है, तो उसके साथ में ये घूमती रहती है जब तक आप क्लच नहीं दबाते। और यहाँ पे होता है जो आपकी शाफ्ट गई है, मैं बताया gearbox में, यहाँ पे एक बियरिंग रहता है, वो बियरिंग के अंदर शाफ्ट घूमती है। तो जैसे ही आप क्लच दबाते हो तो वो बियरिंग पे एक लीवर लगा रहता है, लीवर से वो बियरिंग इसको दबाता है। यहाँ पे देखो, ये आप घिसने के निशान आप देख रहे हो, ये इसीलिए घिसे हैं ताकि वो बियरिंग इसको यहाँ पे जोर से दबाता है। आप हाथ से इसको दबाने की कोशिश करेंगे तो ये नहीं दबेगा, पैर से भी नहीं दबेगा, बहुत हार्ड होती है ये spring. लेकिन हाइड्रोलिक प्रेशर से जब आप इसको दबाते हैं, आपके क्लच में हाइड्रोलिक ऑयल होता है उसके प्रेशर से, तो वो बियरिंग इसको इधर दबाता है। अब देखिए इसका फंडा यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए। आप इसको अगर यहाँ से अंदर दबाएंगे तो ये इधर से बाहर आएगा। यहाँ से अगर मैं इसको अंदर दबा रहा हूँ तो ये यहाँ से बाहर आने की कोशिश करते हैं। सिर्फ एक एम एम आपको चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं खिसकाना आपको कि ऐसे खिसकाना है, उतना नहीं है, सिर्फ एक एम एम आपको हमें खिसकाना है जरूर। यही इसमें सबसे ज़्यादा समझने वाली चीज़ है, इसलिए मैं इस पर इतना टाइम दे रहा हूँ इस चीज़ पे। मैं इसको अगर बीच में से दबाता हूँ यहाँ से, तो ये यहाँ से तो दबेगी, लेकिन यहाँ से ये बाहर आने की कोशिश करेगी spring की वजह से, क्योंकि ये ऊपर से उठा हुआ है। जब इसको नीचे दबाएंगे तो यहाँ से ये थोड़ा बाहर आएगा। तो अगर आपको क्लच को समझना है तो आपको एक चीज़ पूरी समझनी होगी। सबसे बेसिक चीज़ ये है कि क्लच में एक ही फंडा होता है कि जब बीच में दबाता है, उस पर प्रेशर डाला जाता है, तो साइड से वो बाहर भागेगा। ये वाली चीज़, ये ही सारी क्लच की जान है। ये चीज़ अगर ख़त्म हो जाएगी, बेसिक प्रिंसिपल, बेसिक सिद्धांत क्लच का यही है कि अगर आप इनको बीच में से यहाँ से दबाएंगे तो ये किनारे से वापस आएंगे, इधर से आप अंदर दबाएंगे, इधर से ये बाहर आने की कोशिश करेगा। तो जब ये थोड़ा सा बाहर की ओर आ जाएगा तो यहाँ पे जो आपके flywheel ये इसके साथ में रहती है, तो यहाँ पे थोड़ा सा गैप मेंटेन हो जाएगा इसके बीच में और जो आपके flywheel के बीच में थोड़ा सा प्रेशर कम हो जाएगा। तो क्या है, आपका जो flywheel है वो फ्री घूमने लगेगा, मतलब इस चीज़ को नहीं घुमाएगा आगे। और जैसे ही आप clutch pedal, वहाँ पेडल से पैर हटा लेंगे तो इसको जो दबा के रखा था यहाँ पे आपके बियरिंग ने, वो प्रेशर यहाँ पे हट जाएगा। तो फिर ये जो है वापस flywheel पे रगड़ के चलेगी, उसके साथ में घूमना शुरू करेगी और फिर ये आपके gearbox को घुमाने लगेगी। तो जैसे जैसे ये घिसता रहता है तो वो जो बीच में जो गैप है आपका, इसकी थिकनेस जो है, जो मोटाई है, वो कम होती रहती है। अब इसमें बदलते क्या है, इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया आफ्टर मार्केट तो ये जुगाड़ है कि ये plate आपकी, ये फ्रिक्शन मटेरियल वाली चीज़ इसकी बदल दी जाती है, जिससे कि इसकी थिकनेस बढ़ जाती है और ये फिर से काम करना शुरू कर देता है। बात करते हैं कुछ छोटी छोटी मगर मोटी बातें की। तो आप देख रहे होंगे कि ये clutch plate है, इसमें ये बीच में spring क्यों दिए होते हैं। दो spring बहुत पतले हैं, उनसे बड़े दो ये हैं और सबसे मोटे दो ये हैं, मतलब तीन तरह की मोटाई के इसमें spring दिए हुए हैं। तो उनका क्या मतलब है? तो उनका मतलब अगर मैं एक शब्द में आपको समझाऊं तो मैं अगर इनको spring ना बोल के इनको शॉक एब्जॉर्बर बोलूं तो आप तुरंत समझ समझ जाएंगे। तो एक्चुअल में ये शॉक एब्जॉर्बर का ही काम करते हैं। तो ये जब आपकी शाफ्ट यहाँ पे रहती है और यहाँ से आपको घूमना शुरू करेगी, आपकी ये यहाँ यहाँ से घूमना शुरू करेगी, तभी तो पावर इधर जाएगी, यहाँ से इधर। तो उसमें जो कंपन होगा, जो वाइब्रेशन होगा, क्योंकि उसमें रगड़ रगड़ के चलेगी, ये देख रहे हैं आप सरेशन भी है। तो दूसरा आपका इसकी वजह से भी जो आपका gearbox में बार बार झटका ना लगे गियर के gearbox के गरारी पे, तो वहाँ पे स्मूथ पावर ट्रांसफर हो, उसके लिए ये वाली चीज़ दी होती है। और छोटी बड़ी इसलिए दी होती है क्योंकि जो बारीक जो है कंपन, वो छोटे वाले जो बहुत बारीक कंपन है उनको ख़त्म करता है। और सबसे मोटा जो है, जो एकदम से ज़्यादा झटका लगता है, मोटे वाला जो कंपन होगा उसको ये, और फिर उससे जो बीच वाला मीडियम साइज का जो कंपन होगा उसको ये ख़त्म करेगा। इसलिए ये अलग अलग साइज के दिए हुए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की मेरी वीडियो ये जानकारी भरी लगी है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी आपका कमेंट है वो कमेंट सेक्शन में आके बता सकते हैं। मेरे साथ बने रहे, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।